हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम देखेंगे Example 11 क्या कह रहा है। Certain language P A C is coded 61, P A C उसका कोड क्या है 61। तो पहले इनके नंबर लिखो, पी मतलब 16, ए मतलब 1, इसका मतलब 3। अब इन तीनों को ऐड करने पे 61 आता है, नहीं आता है, तो एक काम करते हैं रिवर्स कर देते हैं इनको। क्या कर देते हैं, रिवर्स। अगर P जिस स्टेज पर है, ध्यान देना रिवर्स कैसे करते हैं, P जिस स्टेज पर है आपको वो स्टेज काउंट करनी है और उसके बाद स्टार्टिंग से A से शुरू कर देना। जैसे कि मतलब रिवर्स का मतलब मैं समझाता हूं आपको। P 16 नंबर पर है, P किस नंबर पर है, 16 नंबर पर है। इसको पीछे से काउंट करो, कौन से नंबर पर है ये, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, कर लिया काउंट पीछे से। अब आगे से वही गिनती बोलो, वो जिस स्टेज पर वो नंबर आए वो लिख देना है। और इसका शॉर्ट ट्रिक बताऊं आपको, 26 में से 16 लेस करो और इसमें प्लस 1 कर दो 11। ए के लिए 26 में से 1 सब्सट्रैक्ट कर दो, इसमें प्लस 1 कर दो 26। 26 में से 3 लेस करो और इसमें प्लस 1 कर दो 24। ये ट्रिक है, ठीक है। इसके रिवर्स नंबर मिल जाएंगे आपको। जैसे ऐसे समझाता हूं मैं आपको, रिवर्स नंबर अगर समझना आ रहे हो तो A B C D E F G H I, एक सेकेंड, जे के l M, अब रुक जाओ, ठीक है। अब आपको रिवर्स नंबर जो निकालना है, अब ध्यान से देखना आप, एम अब कहाँ शुरू होगा, N O P Q R S T, अरे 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 एक सेकंड एक सेकंड एक second, M N O P Q R S T U V W X Y Z. देखो ए का रिवर्स जेड ही तो है, 26 मतलब क्या होता है, जेड ही तो होता है। सी का मतलब 24, एक्स ही तो होता है। पी कहाँ गया भाई, पी का मतलब के, 11 ही तो होता है, ठीक है। ऐसे रिवर्स निकालते हैं, है ना। तो अब आप इनको ऐड करके देखो, 11 26, अच्छा 61 आ रहा है, है ना। तो अब क्या करना है अपन को, एक्सक्यूज, एन ई पी, ठीक है। एन का रिवर्स लिखना है तो एन का है, एन का है, ये रहा, एन का रिवर्स कौन हो गया, एम। ई का रिवर्स वी, पी का रिवर्स के, सिंपल। एन, एम का मतलब क्या होता है, एम एन। वी का मतलब क्या होता है 22, के का मतलब क्या होता है 11। इनको आप ऐड करो, 13 22 11, 3 5 6 2 2 4, 46 आंसर आ जाएगा इसका। समझ में आया? तो ये है रिवर्स ट्रिक।